हेलो गाइस, कैसे हो? तो गाइस यार मैं हूं Devil and you are watching unknown devil trading. Guys आज की इस वीडियो में ओवरऑल हम तीन स्टेप, चार स्टेप या पांच स्टेप जो भी कह दो, हम उस स्टेज पे स्टेप पे ट्रेड करने वाले, compounding करने वाले हैं ओवरऑल। ओके, और हमारा जो अल्टीमेट आज का मोटिव है वो दस डॉलर के कैपिटल को ग्रो करने का। कोशिश करेंगे कि ये हंड्रेड डॉलर तक पहुंचे एंड मैं कोशिश करूंगा फिर इसको मैं अगली सीरीज में और भी ग्रो करने का ट्राई करूंगा। तो अभी फ़िलहाल मैंने बहुत ही छोटा सा डिपॉजिट कर रखा है एंड इसको हम कोशिश करते हैं ग्रो करने का और हम compounding करने का ट्राई करेंगे। और compounding में आपको पता ही है कि यहाँ पर मार्टेंगल फॉलो नहीं होता है और हम कोशिश करेंगे कोई भी ट्रेड हम लूज़ ना करें, बट क्या कर सकते हैं, बाइनरी मार्केट है, अगर लॉस लग जाएगा तो मैं दोबारा डिपॉजिट करूंगा एंड दोबारा ट्रेड करके आपको दिखाऊंगा। ओके, तो चलो आज वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मैंने कुछ मेजर पेयर ऑलरेडी ओपन कर रखे हैं जहाँ पे मार्केट बहुत ही अच्छे कंडीशन में। तो ठीक है गाइज, मुझे कहीं पे अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मैं ट्रेड करके आपको बता दूंगा, नहीं तो हम लोग क्या करेंगे गाइज, थोड़ा सा वेट करेंगे अगर अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तो। So let's go guys, opportunity find करते हैं। यहाँ पर एक सेल का ट्रेड मिल सकता है, बट कैंडल ने जंप अप कर लिया है, बट इसीलिए हम इसे इग्नोर करेंगे। अगर ये जंप अप नहीं करता तो मैं मैक्सिमम श्योर रहता, बट इसने जंप लगा दिया, इसलिए I am not pretty sure. Because market में ये एक सेलर का एरिया है और ओवरऑल मार्केट सेलर्स के पास पहुंच गया है। और साथ ही साथ ये एक पियर्सिंग लाइन पैटर्न था यहाँ पे, जहाँ पर मार्केट ने की लेवल के आसपास क्लोजिंग दी है, तो ओवरऑल यहाँ से सेलर्स आ सकते थे। तो ये सारे कंफर्मेशंस थे, बट मार्केट ने गैप अप दिया तो मैं यहाँ पर इग्नोर करना ही पसंद करूँगा, भले ही वहाँ पर अभी सेलर आ जाए फिर भी हम उसे इग्नोर करेंगे। ठीक है, तो चलो गाइस अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं। ओके, हमें यहाँ पर और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यहाँ पर सेलिंग का है, ठीक है, मैं यहाँ पर एक सेल का ट्रेड प्लान कर रहा हूँ और हमने गाइस यहाँ पर एक सेल की ट्रेड लगा दी है। इसके पीछे का लॉजिक बहुत सिंपल है। पहली बात तो मार्केट अगर छोटे टाइम पे मैं आपको बताऊं तो मार्केट यहाँ पर स्टक था, यहाँ पे मार्केट क्या था, स्टक था, मतलब red green red green type का पैटर्न बना हुआ था। और वो बनने के बाद मार्केट में जैसे देखोगे तो green red green red green, तो ये कैंडल को रेड बननी चाहिए थी, बट मार्केट ने रेड को फॉलो नहीं किया, तो हो सकता है मार्केट का ये एक एरर कैंडल था, तो एमटीजी के साथ ये कैंडल पर सेलिंग आनी चाहिए। इसी बेसिस पे हमने ट्रेड करा था। ये पहला कंफर्मेशन था। दूसरा कंफर्मेशन हमारा यहाँ पे ये निकल करके आता है कि मार्केट में यहाँ पर एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का लेवल है यहाँ पर, जहाँ पर मार्केट देख सकते हो बाइंग आई है, यहाँ पर रेजिस्टेंस लेकर के सेलिंग आई है, रेजिस्टेंस लेकर सेलिंग आई है, तो मार्केट दोबारा रेजिस्टेंस पर गया तो सेलर्स आ सकते हैं। आप देख सकते हो मार्केट कितना वॉलेटाइल होकर के ऊपर गया था, but at the end market हमारे फेवर में आ गया। एंड here we go, आप देख सकते हो ये हमारा शॉर्ट शॉर्ट हो चुका है। एंड गाइज अगर आपको ये वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगती है तो मेक श्योर गाइज चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, बिकॉज इन फ्यूचर आपको ऐसे ही एकदम क्लियर कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और एक बात और गाइज, अगर आप बाइनरी में लॉसेस करके परेशान हो चुके हो, अपना पार्ट टाइम इनकम करना चाहते हो या फिर अपने लॉस को रिकवर करना चाहते हो, तो आप मेरा वीआईपी ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। प्रोसेस बहुत सिंपल है, आपको बस करना क्या है, आपका जो भी पुराना एग्जिस्टिंग quotex का अकाउंट है उसको डिलीट करना है। डिलीट करने के बाद डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे quotex अकाउंट का लिंक दिख जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आपको एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना है। After creating a new account आपको उसमें मिनिमम आ, क्या कहते हैं, मिनिमम आपको 10 से 20 डॉलर का डिपॉजिट करना है। डिपॉजिट करने के बाद आपको अपनी quotex आईडी मुझे टेलीग्राम पर सेंड कर देनी है। टेलीग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड सेंड कर देने के बाद फिर मैं आपको अपने वीआईपी ग्रुप में ऐड कर दूंगा, जहां पर आपको पर डे अच्छे खासे शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल्स तो मिलेंगे ही, साथ ही साथ आपको वहां पर लाइफ टाइम का सपोर्ट भी मिलेगा। It means अगर आपकी कोई भी क्वेरीज रहेगी तो वहां पर मैं आपकी हेल्प करूंगा जब तक आप उस ग्रुप में एडेड रहोगे तब तक, ठीक है। तो जिनको भी गाइज ये सारे फैसिलिटीज़ चाहिए तो जो मैंने प्रोसेस बताया उसको कर लो, then we will communicate, okay. और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना अच्छा कलर पैटर्न वर्क कर रहा है, रेड ग्रीन रेड ग्रीन करके बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो ये बहुत अच्छा काम करता है, आप इसको यूज कर सकते हो। एंड गाइस जो भी तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, so be with me and चलो गाइस आगे ट्रेड करते हैं। अब हम गाइस नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं, सो देखते हैं अपॉर्चुनिटी मिलती है तो। ओके गाइस, हमें यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कॉल डायरेक्शन की सेफ्टी मार्जिन के साथ। अगर मार्केट थोड़ा और नीचे जाता है तो मैं कॉल की ट्रेड ले लूँगा, ठीक है। तो हमने कहा जहाँ पर एक कॉल डायरेक्शन का ट्रेड प्लान कर लिया, मार्केट कितना भी एक्ट कर ले बट इसको इस लेवल के ऊपर ही आकर के क्लोज देना है। एंड ये मार्केट जो है इस लेवल पर क्लोज नहीं दे सकता। क्यों, मैं आपको समझाता हूँ थोड़ी देर में, पहले इसको विन हो जाने दो बिकॉज बहुत ही सिंपल सा रीज़न है। तो चलो दिखा देता हूँ मैं आपको। देखो पहली बात तो ये एक सपोर्ट लेवल है जहाँ पर बायर्स हैं और बायर्स के लेवल पर सेलर्स नहीं आ सकते हैं। दूसरी बात, करंट टाइम अगर आप गौर करोगे तो मार्केट अपने बायर्स के लेवल पर बहुत स्ट्रांग है और रिसेंट अभी एक टाइप का बुलिश एनगल्फिंग कह दो या फिर आउटसाइड बार का पैटर्न कह दो वो बना है। उसकी रिट्रेसमेंट आई थी, रिट्रेसमेंट आने के बाद मार्केट को कॉल का ट्रेड बनना था, बट बाय एनी चांस क्या हुआ, यहाँ पर सेलर्स आने लगे, बट मुझे यहाँ पर एक बायर्स का एरिया दिख गया जहाँ पर अगर सेलर्स आते भी हैं तो वहाँ पर क्लोजिंग नहीं कर सकते। बिकॉज क्या होता है, कभी भी जिसका जो एरिया होता है उस एरिया पर अगर कोई अगेंस्ट कैंडल जाती है तो वहां पर वो क्या करती है, रिजेक्ट करती है। सपोज अगर मैं आपको गौर करूं, जैसे ये एक बायर्स का एरिया है, यहाँ देखो ये कैंडल पे रिजेक्ट करिए, ये कैंडल बायर्स का एरिया पे बायर था, कोई रिजेक्शन नहीं है। फिर सेलर्स आए, रिजेक्शन आ गए, बायर्स आया, छोटा सा रिजेक्शन है बट स्ट्रॉन्ग बायर है। फिर देखो सेलर्स गए, तगड़ा रिजेक्शन है, वही होता है। अब यहाँ करोगे रेजिस्टेंस, जैसे अगर आप यहाँ गौर करोगे रेजिस्टेंस का एरिया, बायर्स में अच्छे रिजेक्शंस हैं, देख सकते हो बायर्स में अच्छे रिजेक्शन है, सेलर्स में उतने नहीं होंगे। तो ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है जहाँ पे जिसका एरिया होता है उसकी अगेंस्ट की कैंडल ज़्यादा रिजेक्ट करती है, इसीलिए मैंने वहाँ पे ट्रेड करा। And here we go, we got a profit of our second compounding trade. ठीक है गाइस, अब ट्राई करते हैं हम थर्ड स्टेप कंपाउंड करने का। सो गाइस, जिनको भी अभी तक वीडियो पसंद नहीं, हाँ मतलब पसंद आई है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर आउट भी कर दो। तो फिलहाल अब तक हमारा दो स्टेप हो चुका है, कोशिश करते हैं दो स्टेप और हो जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। सो लेट्स सी गाइस, देखते हैं क्या होता है। सो, अगर हमें कहीं पे अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो हम वहाँ ट्रेड करेंगे, नहीं तो वेट करेंगे एज यूजुअल। और गाइस क्या होता है, मार्केट में टाइम टू टाइम टाइम देते देते क्या होता है, मार्केट के बिहेवियर का पता चल जाता है। तो मुझे वहाँ आइडिया था कि हाँ भाई वहाँ से रिजेक्शन आ सकती है, इसलिए हमने ट्रेड किया था। ठीक है, तो देखते हैं कहीं पे और अपॉर्चुनिटी मिलती है तो। यहाँ पे अगर, अ, सेलर्स एकदम से वीक हो जाते हैं तो यहाँ पर एक कॉल की ट्रेड बन सकती है। दूसरा, यहाँ पर अगर सेलर्स और रिजेक्शन लेता है तगड़ा तो एक और सेलर की ट्रेड बन, अ, मिल सकती है। दोनों जगह चांसेस हैं। सो देखते हैं, ओवरऑल ये ट्रेंड अप है तो यहाँ मैं कॉल की तरफ ज़्यादा जाऊँगा। ओके, तो यहाँ पे मैंने गाइस एक कॉल का ट्रेड लगा दिया है। अब देख सकते हो हमने लगाया और ऐसे ही मार्केट एक फटके से ऊपर गया, बट ये एक शॉर्ट शॉर्ट एक शॉर्ट शॉर्ट ग्रीन कैंडल बनेगी। इसके पीछे का लॉजिक बहुत सिंपल है, इतना सिंपल कि मैं क्या ही कहूँ आपको। कैसे सिंपल है समझाता हूँ। देखो पहली बात तो इसको कंप्लीट हो जाने दो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पता चला मैं पूरा एक्सप्लेन कर दूँ और ये लूज हो जाए तो दोबारा डिपॉजिट करना पड़ जाएगा, बट कोई बात नहीं, देखते हैं क्या होता है। सो, देख सकते हो रिजेक्शन लेना स्टार्ट कर चुका है। इसके की लेवल से एक बुलिश एनगल्फिंग टाइप का, पूरा एनगल्फिंग नहीं है, एक टाइप ऑफ एनगल्फिंग है, बट यहाँ से मार्केट जा सकता है। बहुत सारे केसेस में आप देखते होगे ऐसे सिचुएशन में मार्केट सेलिंग आती है, बट मैंने कैसे कॉल का प्लान करा और मार्केट कॉल के तरफ ही जाने लगी। ऐसा क्यों हुआ? देखो पहला कंफर्मेशन क्या है कि ओवरऑल ट्रेंड क्या है, अप है। अगर आप गौर करोगे तो हमारा मेजर जो ट्रेंड है वो अप ट्रेंड है एक टाइप का, तो हमारे ट्रेड्स अप साइड के ज़्यादा बनेंगे। ओके, अगर आप शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टाइम में गौर करोगे तो आप गौर करके आप क्या देखते हो कि मार्केट में एक चीज़ बहुत अच्छा काम कर रही है, क्या कि मार्केट धीरे धीरे ऊपर साइड जाने का ट्राई कर रहा है। देखो यहाँ पर आप गौर करोगे तो मार्केट धीरे धीरे ऊपर साइड जाने का ट्राई कर रहा है। तो मार्केट का स्ट्रक्चर क्या, क्या, क्या कहता है कि अगर बाइंग के एरिया पर बायर्स आया और बायर स्ट्रांग है, बाइंग के एरिया पे बायर्स आया और बायर्स स्ट्रांग है, तो मार्केट नेक्स्ट कैंडल पे भी सेम कलर की कैंडल बना सकते हैं। देखो बायर्स के एरिया थी, बायर्स स्ट्रांग था, नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे क्या बनी है, बाइंग की बनी है। तो इसी कंफर्मेशन से बस मैंने ट्रेंड को देखा, साथ ही साथ इस कैंडल के मोमेंटम को कैप्चर करा और इसी के साथ अगर हमारा ये थर्ड स्टेप compounding भी कंप्लीट हो गया है। एंड here we go, आप देख सकते हो 64.77 पे हम आ चुके हैं। अब हमें गाइस क्या करना है, अब हमें क्या करना है, अब हम एक और स्टेप कंपाउंड करेंगे बिकॉज टू मच छोटे कैपिटल को लंबा खींचना is not a good thing. अगर लॉस हो जाएगा तो सारी मेहनत चली जाएगी अभी। सो, देख लेते हैं गाइस कहीं और अपॉर्चुनिटी मिलती है तो।
ओके गाइस, हमें यहाँ पर एक सेलिंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। अगर ये बाइंग कैंडल भी बनता है तो मैं सेफ्टी मार्जिन के साथ सेल करूँगा रेजिस्टेंस एरिया के आसपास। ओके, रिजेक्शन आई है, थोड़ा सा और ऊपर चला जाए तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाऊँगा, नहीं गया तो मैं यहाँ पे कॉल की ट्रेड, शिट, बहुत गलत ट्रेड लग गया, बिकॉज मार्केट जब इस पोजीशन पे गया था तो मैं इतना प्रिटी श्योर था कि मार्केट जो है जिस तरीके से उस टाइप मूवमेंट था, लास्ट का सेकंड मैंने गलती कर दी, और जिस टाइप का उसका वो था सिनेरियो था, उस टाइप के सिनेरियो में मार्केट इस पोजीशन से ऊपर साइड की ही रैली करता। अब यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल पे क्या होगा I don't know, but हमने जो ट्रेड लिया था इस कंडीशन में जब मार्केट यहाँ पर था तो यहाँ से डेफिनेटली बाइंग आती। और गाइस देखो रेजिस्टेंस से मैंने कहा था मैं सेल करूँगा, और देखो रेजिस्टेंस से क्या हुई है, सेलिंग आई है। मतलब मैं दोनों सिनेरियो में बहुत सही था। अब यहाँ थोड़ा सा रिस्की है, वैसे तो ग्रीन ही बनना चाहिए यहाँ पर अब नेक्स्ट कैंडल भी, बिकॉज मार्केट ने एक न्यू हाई क्रिएट करा है और अपने रिसेंट हाई का ब्रेकआउट करा है। बट एक थ्योरी होती है कि जब मार्केट अपने रिसेंट हाई का ब्रेकआउट करता है तो मार्केट रिवर्स करता है। तो थोड़ा सा ये क्या फिफ्टी फिफ्टी टाइप ऑफ ट्रेड है, मतलब मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, और एज यूजुअल जो मैंने कहा था वो मैंने गलती कर दी है, बट कोई बात नहीं, देखते हैं। ओह शिट, लेट्स सी, फिफ्टी फिफ्टी ट्रेड है, बट कोई बात नहीं, उतना कोई बड़ा बात भी नहीं है। अगर लॉस हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, फिर दोबारा कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सो लास्ट के करीबन ट्वेंटी सेकेंड्स बच गए हैं और मेरा क्या ही कहूँ वाईफाई पता नहीं सही नहीं चल रहा। देखते हैं गाइस क्या होता है। लास्ट के ट्वेंटी सेकेंड्स हैं, मार्केट स्टक हो चुका है बिकॉज मेरा नेटवर्क सही से नहीं चल रहा। बस थोड़ा सा वेट कर लो, फिर उसके बाद कंटिन्यू होगा। लेट्स सी, पता नहीं गाइस नेटवर्क में क्या ही इश्यू है, मुझे लगता है मुझे अपना वाईफाई स्विच करना पड़ेगा। सो ये रिफ्रेश हो चुका है and here we go, we got a ITM and our violence has been updated. Okay, and ये भी हमने विन कर लिया बिकॉज मार्केट ने रिसेंट हाई का ब्रेकआउट करा था, इसी वजह से ये कैंडल बाइंग आई है। बट हाई का ब्रेकआउट करने के चक्कर में भी बार बार सेलर्स यहाँ पे इंटरेस्टेड हो रहा है, बट कोई बात नहीं गाइस, ओवरऑल हमने फोर स्टेप compounding करी and we are successful doing four step compounding. So अगर भी आप अगर आपको अपना कैपिटल ग्रो करना है, लॉसेस रिकवर करना है, तो आप मेरे वीआईपी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में quotex अकाउंट का लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, अकाउंट क्रिएट करो, मिनिमम डिपॉजिट करो, अपनी quotex आईडी मुझे टेलीग्राम पर सेंड करो, फिर मैं आपको अपने वीआईपी ग्रुप में ऐड कर दूंगा। और गाइस जिनको भी वीडियो पसंद आएगा, जो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। ओके सो गाइस मैं मिलता हूं आपसे एक और नई एक्साइटिंग वीडियो के साथ। So guys this is Devil and I am signing out.